Good morning student, most welcome in your online classes. It's your math class. Today we will discuss chapter geometry. In this lecture we discuss some definition related this chapter. Our first definition is point. पहले हम जानेंगे कि पॉइंट क्या होता है। हाँ जी, अगर हम पेपर पर एक डॉट बनाते हैं तो उसे कहते हैं पॉइंट। जब हम एक पेपर पर अपनी पेंसिल के साथ एक डॉट बनाते हैं तो हम उसे क्या बोलते हैं? पॉइंट। जे है पॉइंट एम, हम उस पॉइंट को क्या नाम देते हैं? एम। आप कोई भी नाम दे सकते हो, अपनी चॉइस का कोई भी नाम दे सकते हो, जैसे कि ए भी कह सकते हो, बी, सी, डी, जो आपका मन करता है वो आप कह सकते हो। हाँ जी बच्चों, पॉइंट की कोई भी लेंथ और ब्रेथ नहीं होती, ठीक है। पॉइंट क्या होता है, जैसे कि हम एक पेपर लेते हैं, पेपर लेते हैं और अपनी पेंसिल के साथ उस पेपर पर क्या लगाते हैं, एक डॉट लगा देते हैं, तो हम उसे क्या बोलते हैं, पॉइंट एम। जहाँ पॉइंट कोई भी आप नाम दे सकते हो, जैसे कि point M, point N, point O, point P. हाँ जी, अब हम लाइन की बात करते हैं। हाँ जी, लाइन क्या होती है स्टूडेंट्स? पॉइंट से हमारे पास लाइन बनती है ना, पॉइंट पॉइंट लगा लगाते जाओ लगाते जाओ, उसको मीट कर दो, हमारे पास क्या बनेगी, एक लाइन बनेगी। ये है लाइन एल, जैसे कि हमने दिखाया गया है आपको स्क्रीन पर, हमारे पास कौन क्या है, लाइन एल। लाइन का कोई भी स्टार्टिंग पॉइंट नहीं होता और ना ही उसका कोई भी एंडिंग पॉइंट होता है। लाइन की कोई भी स्टार्टिंग पॉइंट नहीं होती, लाइन का कोई भी एंडिंग पॉइंट भी नहीं होता। हम लाइन को राइट हैंड साइड भी एक्सटेंड कर सकते हैं एंड लेफ्ट हैंड साइड भी एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। हाँ जी बच्चे, लाइन को हम मेज़र नहीं कर सकते क्योंकि लाइन को हम क्या कर सकते हैं, एक्सटेंड कर सकते हैं, इसलिए हम उसे मेजर भी नहीं कर सकते। जब हम उसे मेजर ही नहीं करेंगे तो इसका मतलब उसकी कोई भी लेंथ, फिक्स लेंथ नहीं होती, ठीक है। उस तो नेक्स्ट हमारे पास है रे। रे क्या होती है? हाँ जी, रे का स्टार्टिंग पॉइंट होता है बट एंडिंग पॉइंट नहीं होता। हमारे पास रे वो है जिसका हमारे पास स्टार्टिंग पॉइंट तो होता है बट उसका कोई भी एंड पॉइंट नहीं होता। उससे नेक्स्ट हमारे पास लाइन सेगमेंट। अब हम बात करेंगे लाइन सेगमेंट की। लाइन सेगमेंट क्या होता है? हाँ जी, लाइन सेगमेंट वो होती है जिसका स्टार्टिंग पॉइंट भी होता है और एंडिंग पॉइंट भी होता है। हम ऐसे भी बोल सकते हैं जिसके क्योंकि दो क्या होते हैं, एंडिंग पॉइंट होते हैं ना, मीन्स जिसका स्टार्टिंग पॉइंट भी हो और एंडिंग पॉइंट भी हो, है ना।
लाइन लाइन सेगमेंट की लेंथ क्या होती है? फिक्स होती है, ठीक है, क्योंकि उसका स्टार्टिंग पॉइंट भी हमारे पास है और उसका एंडिंग पॉइंट भी हमारे पास है। ऐसे ही हम एक पॉइंट को P का नाम देते हैं और इस दूसरे को Q का नाम देते हैं। आप कोई भी नाम दे सकते हो, जैसे कि मैंने एक पॉइंट को P का नाम दिया है, दूसरे को Q का नाम दिया है। तो इस लाइन को हम क्या बोलेंगे? पी क्यू लाइन सेगमेंट बोलेंगे, ठीक है। हाँ जी, हम उसे पी क्यू लाइन सेगमेंट कहेंगे। ऐसे ही हम लाइन को मेजर भी कर सकते हैं। हाँ जी, ऐसी लाइन सेगमेंट को स्केल के साथ मेजर भी कर सकते हैं।